मैं लाई हूँ गर्मियों की एक स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है ठंडाई। ये आपको तरोताज़ा कर देगी। इस वीडियो में मैं आपको एक ठंडाई की पेस्ट बनाना बताऊंगी और साथ के साथ बताऊंगी कि कैसे ठंडाई की पेस्ट को एक महीने तक आप आराम से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो उसके लिए आप बने रहिए इस वीडियो में। गर्मियों में तो ठंडा ठंडा पीने का मन करता ही है, तो क्यों ना कोई ऐसी चीज़ पी जाए जो हेल्दी भी हो और साथ के साथ आपको रिफ़्रेश भी कर दे। अब एक बाउल में हमें डालना है टू टेबलस्पून बादाम, डेढ़ टेबलस्पून पिस्ता, एक टेबलस्पून मगज यानी कि मेलन सीड्स, एक टेबलस्पून खसखस पॉपी सीड्स, आधा टेबलस्पून सौंफ, बहुत अच्छी होती है डाइजेशन के लिए, थ्री फोर टेबलस्पून साबुत काली मिर्च, तीन से चार हरी इलायची। अब इसमें पानी ऐड करेंगे जितने में ये सोक हो जाए, तकरीबन एक कप। एक बार इसे स्पून से मिक्स कर देंगे। अगर आप इसे ओवरनाइट सोक करने के लिए छोड़ रहे हैं सात से आठ घंटे, तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं। अगर आप इसे सोक कर रहे हैं बाहर, फ्रिज में नहीं सोक कर रहे हैं, तो चार से पाँच घंटे सफिशेंट है। इसे ढक के रख दीजिए। बस ध्यान रखिएगा कि ये विंडोज़ और हॉट प्लेसेस से दूर रहे, किसी कूल स्पॉट पे रहे। अब इसे सोक किए हुए पाँच घंटे हो चुके हैं। देखिए कि अच्छे से ये सोक हो चुका है, फूल चुके हैं नट्स। अब इसे मिक्सी में हम डाल देंगे। पानी ऐड मत कीजिएगा स्टार्टिंग में ही। मिक्सी में पीसने के लिए ना ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है कि सारे इंग्रेडिएंट्स को एक साथ डाल दें, पर पानी स्टार्टिंग में मत ऐड करें ताकि वो अच्छे से ग्राइंड हो जाए। आधा टीस्पून मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ ड्राई जिंजर पाउडर, साथ ही ऐड कर रही हूँ एक टेबलस्पून गुलकंद। ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है ठंडाई में। ब्लेंड करना अच्छे से, एक बारी मिक्सी में ब्लेंड हो जाए, उसके बाद जो पानी बचा हुआ था वो ऐड कर देंगे धीरे धीरे करके, इस तरीके से कि ऐसी थिक पेस्ट बन जाए। Thandai syrup बनाने के लिए एक पैन में एक कप चीनी डालिए। सेम कप की मेजरमेंट से एक कप पानी ऐड करेंगे। बाज़ार में जो ठंडाई मिलती है उसमें थोड़ा सा कलर आता है, इसलिए हम डाल रहे हैं छः से सात स्ट्रैंड्स ऑफ केसर, या फिर कोई फूड कलर ऐड कर सकते हैं, जो भी कलर आपको पसंद हो। अब इसे स्टर करेंगे जब तक कि इसमें चीनी अच्छे से डिज़ोल्व नहीं हो जाती। मीडियम से लो फ्लेम पर अब इसे एक बॉयल आने तक वेट करना है। जैसे ही आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आ गए हैं, तो एक बॉयल आ चुका है। इसमें अब ऐड कर देंगे जो हमने पेस्ट रेडी करके रखी थी। सारी पेस्ट यानी कि जो मिक्सचर है वो एक ही बारी में मत ऐड कीजिएगा, थोड़ा-थोड़ा ऐड कीजिए, उसे अच्छे से स्टर कीजिए ताकि कोई लम्प्स ना आए। अब बीस से पच्चीस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करना है, बीच-बीच में स्टर करते रहना है। इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप, धीरे-धीरे करके गाढ़ी हो रही है। इसको कुक करते हुए लगभग मुझे पच्चीस मिनट हो चुके हैं। अब ये रेडी है या नहीं, इसको चेक करने का एक तरीका है। इस टाइम पे फ्लेम तो लो कर दीजिए और एक स्पून डिप करिए। बैक ऑफ द स्पून आप देखेंगे जो मिक्सचर है वो पूरा कोट हो चुका है। एक फिंगर रन करेंगे बिल्कुल मिड से, और देखेंगे दोनों साइड का जो मिक्सचर है वो मिक्स नहीं हो रहा, मतलब ठंडाई का जो सिरप है बिल्कुल रेडी है। इसको ठंडा करेंगे, उसके बाद एक ग्लास बॉटल में इसको फिल करके स्टोर करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, स्टोर करने के लिए जो भी बॉटल आप यूज़ करें वो ग्लास बॉटल होनी चाहिए और साथ के साथ एयर टाइट होनी चाहिए। एक बार जो ये thandai syrup आपने बना लिया तो ये वन मंथ की इसकी शेल्फ लाइफ है, आराम से आप फ्रिज में इसे स्टोर करें। है ना आसान? ये एक बारी में आपकी 500 सौ एम एल thandai syrup रेडी हो जाएगी। अब जब भी आपके घर पे कोई मेहमान आए और आप उसे ठंडाई पिलाना चाहते हैं तो टेंशन ही नहीं कोई। ठंडे ठंडे दूध में ऐड करें सिरप। एक गिलास के हिसाब से समझ के चलिए कि एक टेबलस्पून ये thandai syrup डल जाएगा। साथ ही ऐड कीजिए बहुत सारे चॉप ड्राई फ्रूट्स टेस्ट और क्रंच के लिए। अच्छे से स्टर करिए। आप चाहें तो मिक्सी में ब्लेंड भी कर सकते हैं इसको। मैं यहाँ पे दो ग्लास जार्स में मिक्स कर रही हूँ। फेंटा लगाते हैं ना जैसे, बिल्कुल वैसे ही। अब जिस भी ग्लास में आपको सर्व करना है उसमें ढेर सारी आइस क्यूब्स डालिए अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और ये ठंडाई ऐड कीजिए और सर्व कीजिए। जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं thandai syrup को बनाने के लिए वो सारे के सारे बहुत हेल्दी हैं, तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। मुझे लिख के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। ऐसी और बढ़िया बढ़िया recipes के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही लाइक शेयर भी कर दीजिएगा अगर आपको मेरी recipes पसंद आती हैं। मैं मिलूंगी ऐसी ही और टेस्टी डिलिशियस हेल्दी recipes के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।